उम्मीदवार उतारने के लिए ही तो गठबंधन हो रहा है। अब सवाल है कि एक साथ अभी प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं हुआ है, हम लोग इंतज़ार में हैं और मुझे उम्मीद है कि आजकल में प्रेस कॉन्फ्रेंस लोग करेंगे।
अशोक महतो जो है ललन ललन सिंह के सामने टिक पाएंगे?
क्या बात कर रहे हैं, ललन सिंह और अशोक महतो का मामला नहीं है।
जदयू के लोग कह रहे हैं कि ललन सिंह के सामने अशोक महतो टिक नहीं पाएंगे।
हम्म, तो हम जान ही रहे हैं, वो तो पूरा बिहार जान रहा है, ठीक है ना, पूछ रहा है लोग उनसे ना। तो खुद उनके आका नहीं टिक पाए तो ये ललन सिंह और कौन सिंह, सवाल यहाँ लोकतंत्र का है। जिस तरह से विधायकों को खरीदा जा रहा है, बिहार में भी नीतीश कुमार ऐसे ही थोड़े गए हैं, उनके पास भी जो है नोटिस दिखाया गया होगा कि जा रहा है ईडी, जा रहा है सीबीआई, भाग करके उधर चले गए।
2024 लोकसभा चुनाव का ऐलान हो गया है और देखिए नॉमिनेशन शुरू हो गया है, लेकिन इंडिया गठबंधन में सीट शेयरिंग अभी तक नहीं हुआ है। तो दूसरी तरफ राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव एक के बाद एक अपने उम्मीदवार को सिंबल बांट रहे हैं। अब इसी पे बात करने के लिए हमारे साथ माले विधायक हैं रामबली सिंह यादव जी। कैसे देख रहे हैं, लालू यादव तो उधर टिकट बांट रहे हैं, इधर तो आप लोग का कंफर्म ही नहीं हुआ है कुछ भी।
अब देखिए, ये हर पार्टियों के जो नेतृत्वकारी टीम है, यह मामला उनके जिम्मे है और हमारे पार्टी में जो नेतृत्वकारी टीम है उन लोगों ने अभी किसी प्रकार के कोई नकारात्मक सूचना नहीं दिया है और इसीलिए इंडिया गठबंधन में सब कुछ ठीक ठाक है। लोग अपने अपने दल के टिकट बांट रहे होंगे, बाकी चीज़ों पर बातें चल रही होगी। तो इसका हम लोगों की जानकारी में कोई नकारात्मक चीज़ें नहीं आई है, इसलिए हम लोग अभी इसको कह सकते हैं कि ऑल इज वेल है।
आप कह रहे हैं कि ऑल इज वेल है, लेकिन सीट शेयरिंग हुआ है आप लोगों में? अभी तक तो नहीं हो पाया है। कितने सीटों पे कौन लड़ेगा चुनाव, किस सीटों पे लड़ेगा?
नहीं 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 हुआ है ये सवाल नहीं है, अभी बातचीत जारी है।
अभी भी बातचीत जारी है,
बातचीत खत्म थोड़े हो गई। बातचीत खत्म हो जाती तो सारे लोग अपने अपने उम्मीदवार उतारते।
हम्म।
तो अभी स्वतंत्र रूप से जिनको जहाँ हो गया होगा, जिनका जहाँ आधार होगा, आप लोग उतार रहे हैं, दूसरे दल भी उतारेंगे। तो सीट उम्मीदवार उतारने के लिए ही तो गठबंधन हो रहा है। अब सवाल है कि एक साथ अभी प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं हुआ है, हम लोग इंतज़ार में हैं और मुझे उम्मीद है कि आजकल में प्रेस कॉन्फ्रेंस लोग करेंगे। ये
कांग्रेस तो नाराजगी जाहिर कर रही है, वो कह रहे हैं कि गठबंधन धर्म का पालन नहीं हो रहा है। क्या आप लोग भी नाराज हैं?
ना ना, इस सब चीज़ों की अभी हमें कोई जानकारी नहीं है। अब कोई नेतृत्व के स्तर पर कोई जानकारी नहीं दी जा दी जा रही है, इसलिए नाराज़गी का कहाँ कोई मामला है, अभी बातें चल रही है।
सीपीआई भी तो जारी कर दिया ना बेगूसराय से सीटों।
सीपीआई सीपीआई को जहाँ कंफर्म हुआ वो जारी कर दिए होंगे, सीपीएम वाले कर दिए होंगे। और
कौन कंफर्म कर रहे हैं? लालू प्रसाद यादव कंफर्म कर रहे हैं या गठबंधन कंफर्म कर रहे हैं?
नहीं, गठबंधन है, सारे दलों के अपने अपने नेतृत्वकारी टीम है, अपने अपने दलों के लिए अपने अपने लोग स्वतंत्र होंगे, बाकी गठबंधन में एक साथ बातें हो रही होगी। लेकिन इतना बात तय है कि अभी जो पूरे देश का, पूरे बिहार का जो मूड है और इंडिया गठबंधन अभी ऑल इज़ वेल है, हम यही समझ रहे हैं। और इसलिए अब देख रहे हैं कि अभी जिस तरह से क्वेश्चन लीक हो जा रहा है, सरकार लीक हो जा रही है, पुल गिर जा रहा है, तो इसलिए बिहार के और देश की जनता तैयार है केंद्र में जो सरकार है उसको गिराने के लिए। इसलिए कहीं से कोई दिक्कत की सूचना अभी हम लोगों को नहीं मिली है और इसलिए थोड़ा इंतज़ार हम लोग कर रहे हैं, आप लोगों को भी करना चाहिए इंतज़ार।
बिल्कुल, देखिए एक तरफ जो है ललन सिंह है मुंगेर से, दूसरी तरफ लालू यादव जो है अशोक महतो को टिकट दे दिए हैं। तो अब जो है सत्ता पक्ष के लोग कह रहे हैं कि अपराधी कुख्यात को आप लोग बाहुबली को टिकट दे रहे हैं, कोई उम्मीदवार नहीं मिल रहा है, कैसे देख रहे हैं उसको?
हम्म, नहीं नहीं, देख कर रहे तो सारे लोग जानते हैं कि बीजेपी वाले वॉशिंग मशीन है लोग।
हम्म।
असल में ये बात नहीं है कौन अपराधी है नहीं है, बल्कि अपराधी लोग उनके पास जो चले जा रहे हैं, भ्रष्टाचारी उनके पास जो चले जा रहे हैं, वो सारे लोग ईमानदार हो जा रहे हैं। ईडी सीबीआई का इस्तेमाल कर कर के अब तो देख रहे हैं कि सरकारें गिराई जा रही है, हैं? हम कह रहे हैं कि
क्या लग रहा है अशोक महतो जो है ललन ललन सिंह के सामने टिक पाएंगे?
क्या बात कर रहे हैं, ललन सिंह और अशोक महतो का मामला नहीं है, मामला जनता का है।
हम्म।
जिस तरह से अभी देश के अंदर मुख्यमंत्रियों को गिरफ्तार करके जेल भेजा जा रहा है, जिस तरह से विधायकों को खरीदा जा रहा है, बिहार में भी नीतीश कुमार ऐसे ही थोड़े गए हैं, उनके पास भी जो है नोटिस दिखाया गया होगा कि जा रहा है ईडी, जा रहा है सीबीआई, भाग करके उधर चले गए।
अच्छा,
तो इस तरह की जहां कार्रवाइयां चल रही है, ऐसी स्थिति में देश की जनता, बिहार की जनता लोकतंत्र के लिए चिंतित है और इसलिए लोकतंत्र के रक्षा के लिए महागठबंधन, इंडिया गठबंधन के जहां जो भी उम्मीदवार हैं, उन तमाम उम्मीदवारों को लोग जिताएगी, इसलिए टक्कर देने का सवाल ही नहीं है, जिताने का सवाल है। और लोकतंत्र की हिफाजत में पूरा बिहार, पूरा देश तैयार है।
लेकिन जदयू के लोग कह रहे हैं कि ललन सिंह के सामने अशोक महतो टिक नहीं पाएंगे।
हम्म, तो हम जान ही रहे हैं, वो तो पूरा बिहार जान रहा है, ठीक है ना, पूछ रहा है लोग उनसे ना कि आप महागठबंधन में मुख्यमंत्री थे, उधर काहे चले गए, टिके रहते। लेकिन जब ईडी और सीबीआई का नोटिस आया होगा, जखनी पैर डगमगा गया होगा, तो खुद उनके आका नहीं टिक पाए तो ये ललन सिंह और कौन सिंह, सवाल यहाँ लोकतंत्र का है, सवाल यहाँ संविधान की हिफाजत करने का है। और इसलिए उस खेमा में जो भी रहेंगे, चाहे वो जितनी ता, ताकतवर रहेंगे, और ये बिहार खास करके जो लोकतंत्र की जननी रही है, लिच्छवी से वैशाली से जहां लोकतंत्र की शुरुआत हुई है, बिहार लोकतंत्र के खात्मा बर्दाश्त करेगा? इसलिए उधर से ललन सिंह आ जाएंगे कि कौन सी आ जाएंगे, ये विषय ही नहीं है। लोकतंत्र के खात्मा के लिए जो लोग भी प्रयास करेंगे उनको बिहार और पूरे देश की जनता ईंट से ईंट बजा देगी। और इसलिए सवाल उम्मीदवारों की है ही नहीं, सवाल जनता का है, सवाल लोकतंत्र का है।
बिल्कुल, तो आप सुन रहे थे क्या कुछ कह रहे थे भाकपा माले के विधायक रामबली सिंह यादव। इन्होंने साफ तौर पे कहा, देखिए सामने कोई भी हो, इस बार जो है जनता का मामला है और जनता जो है उन्हें पटखनी देगी। कमलेश कुमार, Live Bihar, पटना।
YouTube पर सब्सक्राइब और Facebook पर लाइक ज़रूर करें।